हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुकर में फटाफट से और एकदम टेस्टी बनने वाला chicken pulao की रेसिपी। ये बहुत फास्ट बन के तैयार होता है और खाने में भी ये उतना ही टेस्टी और यमी लगता है। तो चलिए फिर बढ़ते हैं रेसिपी के तरफ। तो मैंने यहाँ पे लिया लहसुन, अदरक, कोथिम्बीर, हरी मिर्ची, साथ में मैंने लिया है तीन टीस्पून बड़ी सौंफ और लिया है टू टीस्पून जीरा। फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी पाँच से छः काली मिरी के दाने और तीन से चार लौंग। अब जो हमने ये सब इंग्रेडिएंट्स लिए हैं इसे हमें ऐड करना है मिक्सी जार में और इसे एकदम बारीक पीस लेना है। तो आप इसमें पानी ऐड करके भी इसे एकदम बारीक पीस लीजिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे पीस लिया है और अब यहाँ पे हमारा जो मसाला है वो बनके तैयार हो चुका है। तो मैं अब लूँगी यहाँ पे कुकर और उसमें ऐड कर दूँगी ऑयल। जैसे ऑयल थोड़ा गर्म हो जाएगा फिर ऐड करेंगे अक्खे गरम मसाले जैसे लौंग, काली मिरी, दालचीनी और तेज़पत्ता। फिर ऐड करेंगे ऑनियन के स्लाइसेस। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑनियन यूज़ किया है, ज़्यादा नहीं यूज़ करना है। और जैसे थोड़ा ऑनियन का कलर चेंज हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे जो मसाला हमने तैयार कर लिया था वो वाला। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके हम भून लेंगे जब तक लहसुन और अदरक का रॉ स्मेल नहीं निकल जाता। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चिकन और इसे करते हैं अच्छे से मिक्स। और फिर उसे एक से दो मिनट के लिए हम कुक होने के लिए लो फ्लेम पे रखेंगे ताकि जो मसाले हैं वो अच्छी तरीके से चिकन को लग जाए। फिर उसमें ऐड करेंगे हम आलू। तो आलू ऑप्शनल है दोस्तों, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप वो स्किप कर सकते हो। फिर ऐड करेंगे चावल और इसे करते हैं अच्छे से मिक्स। और एक से दो मिनट के लिए आप लो फ्लेम पे इसे थोड़ा कुक कर लीजिएगा ताकि सब मसाले अच्छे तरीके से चावलों को, चिकन को लग जाए। और फिर हम ऐड करेंगे इसमें पानी। तो जितना पानी आपके चावलों को लगता है वो हिसाब से आपको ऐड करना है। तो जितना चावल को पानी लगता है उतना ऐड कर दीजिएगा, अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। फिर हम उसमें ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से नमक। और फिर इसमें जो लास्ट इंग्रेडिएंट हम ऐड करने वाले हैं वो है टमाटो। तो मैंने यहाँ पे लिए थे दो टमाटो मीडियम साइज़ के। इसे करते हैं अच्छे से मिक्स और लगा लेंगे कुकर का ढक्कन और ले लेंगे इसकी सीटी। तो मैंने फास्ट फ्लेम पे दो सीटी ली थी और फिर उसके बाद मैंने पाँच मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे रखा था ताकि जो चावल है वो थोड़ा स्टीम से अच्छी तरीके से कुक हो जाए। तो देखिए यहाँ पे अब हमारे चावल जो है यानी कि पुलाव बन के तैयार हो चुका है। तो देखिए कितना दिखने में भी ये यमी लग रहा है और खाने में भी उतना ही यमी और टेस्टी था। हार्डली फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स में ये बन के तैयार हो जाता है। इसे गरम-गरम सर्व करते हैं और इसे आप एंजॉय कर सकते हो दही के कुचंबर के साथ में, जो खाने में बहुत टेस्टी और यमी लगता है। अगर आपके घर में अचानक मेहमान आ गए तो आप ये फटाफट बना के तैयार कर सकते हो। तो ये आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और आपको वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक भी कीजिएगा और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।